Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग 68th BPSC PT exam जो 12 फरवरी 2023 को लिया जाएगा फ्रेंड्स, उसके लिए drishti ias का History का, इसमें इतिहास के टोटल 150 Important Question हैं, उनको इस वीडियो में हम कवर करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्या सेशन है, आखिरी समय में इसको रिवीजन कर लीजिए। यहाँ से चांसेस हैं कि प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे, इसीलिए बिना स्किप की वीडियो को देखिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी 68th BPSC से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त होगा तो इसे कम से कम एक ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिए।
देखिए पहला प्रश्न पढ़िए। पहला प्रश्न है हमारा कि ऋग्वेद में बिहार क्षेत्र को संदर्भित करने के लिए प्रयुक्त शब्द था। तो फ्रेंड्स इसका right answer option number C हो जाएगा, कीकट। अगला प्रश्न हमारा कि निम्नलिखित में से किस प्राचीन शासक ने एकराट की उपाधि धारण की थी। अगर आपका आंसर पहले से पता है तो आंसर आप कमेंट बॉक्स में देकर के बता दीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, महापद्मनंद। देखिए फ्रेंड्स पुराणों में इसे सर्वक्षत्रांतक अर्थात सब क्षत्रियों का नाश करने वाला तथा बौद्ध ग्रंथों में उग्रसेन अर्थात प्रचंड सेना का स्वामी कहा गया है। और देखिए खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से महापद्मनंद द्वारा कलिंग विजय, जैन मुनि जिनसेन की एक जैन तीर्थंकर की प्रतिमा उठा ले जाने तथा कलिंग में एक नहर निर्माण करवाने की भी जानकारी प्राप्त होती है। किससे? तो खारवेल के हाथी गुम्फा अभिलेख से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि गुप्तकालीन सिक्के बिहार के किस स्थान पर पाए गए थे। देखिए यहाँ पर पूछा गया है गुप्तकालीन सिक्के, तो देखिए राइट आंसर इसका हो जाएगा गुप्तकालीन सिक्के जो हैं ये पाए गए हैं कहाँ से? तो फ्रेंड्स हाजीपुर से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बिहार में चांदी के बने आहत सिक्के पटना के गोलकपुर और पूर्णिया में पाए गए हैं, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। बक्सर और चिरांद के सिक्के कुषाणकालीन हैं, जो कुषाण साम्राज्य के विस्तार को दर्शाते हैं। गुप्तकालीन सिक्के जो कि प्रश्न में पूछा गया है ये कहाँ से पाए गए हैं? तो फ्रेंड्स ये हाजीपुर से पाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध शासक मेदिनी राय का संबंध किस वंश से था? तो देखिए राइट आंसर हो जाएगा चेरो वंश। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मेदिनी राय का संबंध जो था ये चेरो वंश से था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न करेंगे कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो फ्रेंड्स ये की गई थी धर्मपाल के द्वारा। ठीक है, याद रखेंगे। मैं बिल्कुल जल्दी में आपका रिवीजन करवा दूंगा, बिल्कुल आपका समय वेस्ट मैं नहीं करने वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। छठा प्रश्न है कि बिहार पर पहला मुस्लिम आक्रमणकारी निम्नलिखित में से कौन था? तो फ्रेंड्स ये कौन था? ये था बख्तियार खिलजी। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा, बख्तियार खिलजी। ठीक है, ध्यान रखिएगा।
चलिए अगला प्रश्न करेंगे, मोहम्मद बख्तियार खिलजी बिहार पर आक्रमण करने वाला पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था, वह कुतुबुद्दीन ऐबक का सेनापति था। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन करेंगे अब। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है कि नर्तकी की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति मिली थी। नर्तकी की प्रसिद्ध कांस्य मूर्ति जो मिली थी ये कहाँ से मिली थी? तो फ्रेंड्स ये मोहनजोदारो से मिली थी। ऑप्शन नंबर इसका डी जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए प्राचीन भारत की प्रसिद्ध रचना मृच्छकटिकम किसके द्वारा रचित है? तो देखिए मृच्छकटिकम जो है यह किसकी रचना है? तो फ्रेंड्स यह शूद्रक की रचना है। ठीक है, याद रखेंगे यह शूद्रक की रचना है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि कुम्हारार के कुम्हार के चाक का आविष्कार, कुम्हारार नहीं कुम्हार के चाक का आविष्कार निम्नलिखित में से किस काल में हुआ? बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। देखिए अगर आपको आंसर पहले से पता है ना तो आप आंसर कमेंट में देकर के बताते चलिएगा। नवपाषाण काल में। ठीक है, आयुर्वेद की सबसे पहला दर्ज संहिता कौन सी है? तो ये संहिता जो है फ्रेंड्स यह कौन सी है? तो यह है आपका चरक संहिता। ठीक है, चरक संहिता। चलिए, और चरक संहिता कार्य चिकित्सा से संबंधित है, इसको याद रखिएगा। आयुर्वेद की उत्पत्ति वैदिक युग में हुई है। अगला प्रश्न करेंगे कि मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो फ्रेंड्स देखिए मदुरई में स्थित है यह मीनाक्षी सुंदरेश्वर मंदिर, इसका निर्माण पांड्य शासक कुलशेखर ने करवाया था। तो यहाँ पर देखिए पांड्य हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। और यह मंदिर भगवान शिव की पत्नी देवी मीनाक्षी को समर्पित है। अगला प्रश्न है हमारा कि भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में नागार्जुन गुहा लेख पाए गए हैं? नागार्जुन पहाड़ियों में उत्कीर्ण नागार्जुन गुहा लेख बिहार के जहानाबाद जिले में पाए गए हैं। तो राइट आंसर इसका बिहार हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि तृतीय बौद्ध संगति कहाँ आयोजित की गई थी? तो तीसरी जो बौद्ध संगति है यह आयोजित की गई थी अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में, और इसकी अध्यक्षता मोगलीपुत्र तीस ने किया था। क्लियर, याद रखिएगा। अच्छा, यहाँ पर कुछ मैं आपको एक एक्स्ट्रा चीज़ बता रहा हूँ। अगर आपसे इस तरह से प्रश्न पूछा जाए कि पहला जो बौद्ध संगति था इसका आयोजन किस वंश के दौरान किया गया था, तो याद रखेंगे ये हर्यंक वंश के दौरान हुआ था, अजातशत्रु के समय में। अगर दूसरा पूछा जाए तो दूसरा शिशुनाग वंश के कालाशोक के समय में हुई थी, कहाँ पर? तो वैशाली में। तीसरा अशोक के समय में, और अशोक जो थे ये मौर्य वंश के शासक थे। चौथा कनिष्क के समय में कुंडलवन कश्मीर में, और कनिष्क कुषाण वंश का सबसे प्रतापी शासक था। तो इन सबको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। पाटलिपुत्र इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय उपमहाद्वीप पर सबसे पहले आक्रमण किया था? तो सबसे पहले आक्रमण जो किया था ये पूछा गया है। तो देखिए भारत पर आक्रमण करने वाले सबसे पहले शासक जो थे ये यूनानी थे, ठीक है। कौन थे? यूनानी थे। उसके बाद देखिए शक आए, फिर कुषाण, फिर तुर्क, ठीक है। तो सबसे पहले यूनानी आए थे, तो यूनानी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद अष्टाध्यायी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो अष्टाध्यायी जो है ये पाणिनि की है। किसकी है? पाणिनि के द्वारा जो है यह संस्कृत भाषा में रचित व्याकरण ग्रंथ है। क्लियर? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका पाणिनि। अगला प्रश्न है कि कैवल्य पद निम्नलिखित में से किस धर्म संप्रदाय से संबंधित है? तो बताइए इसका राइट आंसर। तो देखिए राइट आंसर जो हो जाएगा फ्रेंड्स ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जैन धर्म से। ठीक है, कैवल्य पद जैन धर्म से संबंधित है और इसका अर्थ है संपूर्ण ज्ञान। चलिए उसके बाद देखिएगा कि हड़प्पा कालीन स्थल मोहनजोदाड़ो किस नदी के तट पर स्थित है? तो हड़प्पा जो है यह हड़प्पा जो है ये रावी नदी के तट पर, और मोहनजोदाड़ो पूछा गया है जो कि सिंधु नदी के तट पर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि भीमबेटका शैल आश्रय भारत के किस राज्य में स्थित है? तो भीमबेटका जो है यह मध्य प्रदेश में है। कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है, याद रखिएगा। मध्य भारत के पठार के दक्षिणी किनारे पर विंध्य पर्वत के गिरिपीठ में यह स्थित है। क्लियर? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा कि किस शिलालेख ने पहली बार अशोक नाम का उल्लेख जो है किया था? तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए मस्की शिलालेख हो जाएगा। ठीक है, मस्की शिलालेख भारत के कर्नाटक के रायचूर जिले में स्थित एक पुरातात्विक स्थल है। यह मस्की नदी के तट पर स्थित स्थल है जो तुंगभद्रा की सहायक नदी है। चलिए उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है कि अग्नि का सर्वप्रथम उपयोग। अब यहाँ पर देखिएगा थोड़ा सा प्रश्न को ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। यहाँ उपयोग पूछा गया है। खोज जो हुआ था ये पूरा पाषाण युग में हुआ था, पूरा पाषाण काल में हुआ था, लेकिन यहाँ उपयोग जो हुआ था, उपयोग का जो साक्ष्य प्राप्त हुआ है ये आपका नौ पाषाण युग में। क्लियर हो गया ना आपका? खोज हुआ था पूरा पाषाण में, लेकिन उपयोग के जो साक्ष्य मिले हैं ये मिले हैं आपके नौ पाषाण युग से। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न कि जैन धर्म में यह माना जाता है कि जगत सार्वभौमिक खालिस्तान दिया गया है द्वारा सृजित और चलायमान है। तो फ्रेंड्स ये है आपका नियम द्वारा, ठीक है, नियम के द्वारा। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और देखिए जैन धर्म प्राचीनतम भारतीय दर्शन है जो पदार्थ को यानी कि शरीर को आत्मा यानी कि चेतना से पूर्णतः अलग करता है। यह पदार्थवाद, ब्रह्मांड विज्ञान, ज्ञान मीमांसा और जीववाद का प्रतिपादन करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम कि भारत में शतरंज के खेल की उत्पत्ति हुई, शतरंज की खेल की उत्पत्ति। और देखिए फ्रेंड्स अभी इससे जस्ट पहले वाले वीडियो में मैंने आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, उससे पहले से भी भारत में यूरोपियों के आगमन से लेकर के 1942 भारत छोड़ो आंदोलन तक में जितने भी बिहार से संबंधित इतिहास के प्रश्न पूछे जाते उन सबको मैंने एक ही वीडियो में कवर करा दिया। यानी कि बिहार हिस्ट्री, बिहार का मॉडर्न हिस्ट्री को मैंने एक ही वीडियो में आपको कवर कराया हुआ है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, देख लीजिएगा। तो देखिए भारत में शतरंज खेल की उत्पत्ति जो हुई थी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो फ्रेंड्स यह हुई थी आपका गुप्त काल के दौरान। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। उस समय इस खेल को चतुरंग के नाम से जाना जाता था, चतुरंग के नाम से उस समय जाना जाता था।
अगला प्रश्न कि सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, बताइए। तो फ्रेंड्स यह क्या था 326 ईसा पूर्व में, ठीक है, 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया। उस समय वह सिंधु नदी को पार करने के बाद तक्षशिला की ओर बढ़ा था, ठीक है। इसके बाद उसने झेलम और चिनाब नदियों के बीच जो राज्य के शासक थे पोरस, उनको चुनौती दी थी। और आपने पढ़ा भी होगा हाइडेस्पीज का युद्ध, यह पोरस और किसके बीच हुआ था, यह सिकंदर के मध्य हुआ था। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान हेनस्वांग भारत आया था, तो हेनस्वांग आया था हर्षवर्धन के शासनकाल में, ठीक है। अगला प्रश्न करिए क्वेश्चन नंबर 25। देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर 25 है कि तीन सिर वाली महेश मूर्ति की विशाल प्रतिमा किस स्थान पर अवस्थित है, बताइए। तो यह जो अवस्थित है यह कहाँ पर है, तो फ्रेंड्स यह एलिफेंटा में, ठीक है, एलिफेंटा इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए प्राचीन कोंकण मौर्यों की द्वीप राजधानी एलिफेंटा को धारापुरी के रूप में जाना जाता है, धारापुरी के नाम रूप से। और जहाँ पर तीन सिर वाली महेश मूर्ति की विशाल प्रतिमा है। ये तीन सिर शंकर के अलग अलग, भगवान शंकर के अलग अलग रूपों का प्रतिनिधित्व करते हैं, ठीक है। तो एलिफेंटा हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिए मौर्य साम्राज्य के प्रांत अवंतीपथ की राजधानी का नाम क्या था, तो अवंती की राजधानी जो थी ये आपसे पूछा जा रहा है, तो फ्रेंड्स यह उज्जैनी थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से मंदिरों का सही कालक्रम पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर मंदिर का कालक्रम पूछा गया है, तो देखिए सबसे पहले हो जाएगा आपका इसमें तटीय मंदिर, फिर लक्ष्मण मंदिर, फिर मोढेरा का सूर्य मंदिर और फिर कामाख्या मंदिर। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिएगा बी जो दिया गया है ये आपका सही विकल्प दिया गया है, ठीक है। महाबलीपुरम में तटीय मंदिर जिसको कि शोर टेम्पल कहा जाता है, नरसिंह वर्मन द्वितीय के शासनकाल में बनवाया गया था। क्लियर। चलिए उसके बाद यहाँ पर देखेंगे, उसके बाद आपका लक्ष्मण मंदिर चंदेल शासक के समय चंदेल वंश के राजा राजा धंग के द्वारा जो है ये बनवाया गया था। मोढेरा का सूर्य मंदिर का निर्माण सोलंकी राजवंश के राजा भीमदेव प्रथम ने करवाया था। और कामाख्या मंदिर कामाख्या देवी को समर्पित एक शक्तिशाली पीठ है जिसका निर्माण असम में सत्रहवीं शताब्दी में किया गया था। तो ये वाला क्रम सही दिया गया है। उसके बाद देखिएगा कि मतविलास प्रहसन की रचना किसने किया है, तो इसकी रचना जो है किया है किसने, तो महेंद्र वर्मन प्रथम ने, ठीक है। याद रखेंगे महेंद्र वर्मन प्रथम ने, ये पल्लव वंश के शासक थे महेंद्र वर्मन प्रथम, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न हमारा है कि निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व को तमिल साहित्य का जनक माना जाता है, तो तमिल साहित्य का जनक माना जाता है किसको, तो ये ऋषि अगस्त्य को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर इसका। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न करेंगे कि भारत में सिंधु घाटी सभ्यता के सबसे पूर्वी स्थल कौन सा, तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आलमगीर। देखिए आलमगीर सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी पुरातत्विक स्थल है, ठीक है। और देखिए यह उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में स्थित है और इसे सिंधु घाटी की सबसे पूर्वी सीमा माना जाता है। उसके बाद देखिए दिल्ली सल्तनत के किस राजवंश ने सबसे कम अवधि तक शासन किया है, सबसे यहाँ कम अवधि तक पूछा गया है, तो सबसे कम अवधि तक जो है शासन किया है खिलजी वंश ने। किसने किया है, खिलजी वंश ने किया है। क्लियर? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, सबसे कम हो जाएगा खिलजी वंश का। अगला प्रश्न करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि प्राचीन संस्कृत ग्रंथों में उल्लिखित यवन प्रिया संदर्भित करता है। तो देखिए यवन प्रिया जो है यह संदर्भित करता है काली मिर्च को। किसको? काली मिर्च को। ठीक है, रोमन साम्राज्य को हाथी दांत, सूती वस्त्र और कीमती रत्नों के अलावा इसका भी निर्यात किया जाता था प्राचीन काल में, तो ये काली मिर्च हो जाएगा। उसके बाद देखिए दारा शिकोह किस सूफी सिलसिले का अनुयायी था? तो दारा शिकोह जो था यह कादरी सिलसिला का, किसका? कादरी सिलसिला का। ठीक है, option number A right answer इसका हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। और यह दारा शिकोह जो था ये शाहजहां का पुत्र था, यह भी आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था। तो तालीकोटा का युद्ध जो लड़ा गया था ये 1565 में हुआ था। ठीक है, तालीकोटा का युद्ध, और यही युद्ध जो था इसी को विजयनगर के पतन का कारण माना जाता है। विजयनगर साम्राज्य और दक्कन सल्तनत के बीच यह युद्ध हुआ था। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट। और इसमें जो युद्ध, इस युद्ध में विजयनगर एक तरफ था और दक्कन के बीजापुर, बीदर, अहमदनगर और गोलकुंडा ये दूसरी तरफ थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना 1336 में हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने किया था। ठीक है, तो हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने किया था। अगला प्रश्न है हमारा, थोड़ा जल्दी जल्दी हम लोग वीडियो को कवर कर लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए उसके बाद देखिएगा कि मुगल सम्राट जिन्होंने अपने साम्राज्य में तंबाकू के उपयोग को प्रतिबंधित किया था, तो वो कौन था बताइए? तो फ्रेंड्स वह था जहांगीर। ठीक है, जहांगीर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। 1617 ईस्वी में इसे प्रतिबंधित करने का आदेश दिया था जहांगीर ने। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा भक्ति संतों के जन्म का सही कालानुक्रम है? सही कालानुक्रम पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिएगा राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका Ramanuj, Guru Nanak, Chaitanya, Mirabai, option number A हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए रामानुज ये 1017 से 1137 हो जाएगा, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ 1017 से 1137। उसके बाद इनका जो जीवन काल रहा था गुरु नानक का, गुरु नानक का हो जाएगा चौदह सौ उनहत्तर से लेकर के पंद्रह सौ उनचालीस। फिर चैतन्य का हो जाएगा आपका चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ चौंतीस और मीराबाई का हो जाएगा चौदह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ संतावन। ठीक है, चलो उसके बाद देखिएगा गुप्तकालीन साहित्यिक कृति नीति सार के रचनाकार कौन है? नीति सार के रचनाकार हैं कामंदक, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, इसको आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? तो यह अहमद शाह अब्दाली और मराठों के मध्य हुआ था 1761 में। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा राइट आंसर, 1761 में इसमें मराठों की हार हो गई थी। चलिए, भारत में तोपों के सर्वप्रथम प्रयोग का श्रेय किसे दिया जाता है? तो तोप का प्रयोग सबसे पहले बाबर ने किया था, ठीक है, 1526 के जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था उसी में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि प्रशासनिक प्रणाली मनसबदारी मुगल साम्राज्य में शुरू किया गया था। तो मुगल साम्राज्य में यह शुरू किया था अकबर ने, और यह जो लिया गया था मनसबदारी प्रथा को, यह मंगोलों से लिया गया था, चंगेज खां से अकबर ने इसे लिया था। उसके बाद चलिए 42 नंबर क्वेश्चन है कि घोड़े की नाल की आकृति के मेहराब का प्रयोग पहली बार हुआ था, बताइए। तो ये फ्रेंड्स हुआ था आपका अलाई दरवाज़ा में। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा, अलाई दरवाजे में किया गया था, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न कर लेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे फ्रेंड्स। अगला प्रश्न है हमारा कि कौन सा मुगल शासक उसकी कब्र के स्थान के साथ सही सुमेलित नहीं है, बताइए। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सही सुमेलित कौन सा इसमें से नहीं है। अब यहाँ पर ध्यान देने की बात है, ठीक है, बहुत ही ध्यान से देखिएगा। देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका, सीधे मैं पहले आंसर बताता हूँ फिर आपको बाद में इसका एक्सप्लेनेशन बताऊंगा। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जहांगीर आगरा, ये नहीं है जहांगीर आगरा, ठीक है। जहांगीर ये कहाँ पर है, लाहौर में है इसका, ठीक है, कहाँ पर है, लाहौर में है इसका मकबरा, आगरा में नहीं है। जहाँ गिरा वहीं लहू गिर गया, इस तरह से याद रखेंगे, जहांगीर मतलब जहाँ गिरा वहीं लहू गिर गया, ब्लड गिर गया, तो जहाँ गिरा वहीं लहू गिर गया, लहू से लाहौर पकड़ लीजिए। चलिए ऑप्शन नंबर ए, बाकी देखिए बाबर काबुल, अकबर सिकंदरा, हुमायूं दिल्ली, ये करेक्ट है। उसके बाद देखिए दिल्ली के किस सुल्तान ने दीवाने मस्तक राज विभाग की स्थापना किया था, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यह अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था दीवाने मस्तक राज, और यह क्या था, तो फ्रेंड्स यह एक प्रकार का जो है किस प्रकार का विभाग था, तो इसको भी याद रखना है। देखिए अलाउद्दीन खिलजी ने राजस्व एकत्रित शुरू किया था और इस प्रणाली को लागू करने के लिए उसने दीवाने मस्तकराज नामक एक पृथक विभाग का गठन भी किया था, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित व्यक्तियों में से किससे कव्वाली का जनक माना जाता है, तो कव्वाली का जनक जो माना जाता है यह अमीर खुसरो को माना जाता है, ठीक है। अमीर खुसरो को तबला और सितार का भी जनक माना जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न है कि अष्टप्रधान नामक प्रशासनिक व्यवस्था शुरू की गई थी, तो फ्रेंड्स यह शिवाजी के द्वारा की गई थी, ठीक है। अष्टप्रधान में जो सबसे प्रमुख पद होता था ये पेशवा का होता था, ठीक है, और जो सुमंत होता था ये विदेश मंत्री होता था, ये याद रखेंगे, कभी-कभी पूछा जाता है, ठीक है। सुमंत का पद जो था ये जो होता था ये विदेश मंत्री होता था। चलिए आगे बढ़ेंगे कि सखी ग्रंथ, अनुराग सागर और बीजक निम्नलिखित में से किसकी कृतियां हैं, तो फ्रेंड्स यह जो है यह कबीर की है, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर, कबीर की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अगला प्रश्न हमारा क्वेश्चन नंबर 48 है कि मध्यकाल के दौरान निम्नलिखित में से कौन त्रिपक्षीय संघर्ष में भागीदार नहीं था? त्रिपक्षीय संघर्ष में भागीदार नहीं था, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए त्रिपक्षीय संघर्ष जो हुआ था इसमें पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट वंश के शासक थे, ठीक है, पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट, इसमें चोल नहीं था। Option number A right answer इसका हो जाएगा। चलो उसके बाद देखिएगा कि बिहार में निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे पहले अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था? तो फ्रेंड्स सबसे पहले जो हुआ था बिहार में पूछा गया है, तो दरअसल उस समय जो हुआ था ना, उस समय बिहार में ही था रोहिणी, जो कि अब झारखंड में है, तो बिहार में हुआ था सबसे पहले, तो ये आपका रोहिणी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर अभी देखिए बीपीएससी है, अभी कुछ भी कर सकता है क्योंकि इसके पास एक ब्रह्मास्त्र है और वो ऑप्शन ई है, ठीक है। तो पटना भी हो सकता है, तो थोड़ा थोड़ा सोच समझ के इसका आंसर देना होगा आपको। चलिए उसके बाद देखिएगा कि और पटना में पीर अली खां के नेतृत्व में हुआ था। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित यहाँ पर नहीं है। एक तरफ युद्ध दिया गया है और दूसरी तरफ जो है आपको यहाँ पर ये कब हुआ था दिया गया और पूछा गया है कि सुमेलित नहीं है। देखिए चौसा का युद्ध जो है ये हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में, शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच हुआ था। क्लियर, तो ये वाला सुमेलित नहीं है, बाकी सभी जो है सुमेलित दिया गया है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने गुलरुखी उपनाम का उपयोग किया था? तो फ्रेंड्स गुलरुखी उपनाम का उपयोग जो किया था, गुलरुखी उपनाम या तखल्लुस से फारसी भाषा में छंदों की रचना किया था किसने? सिकंदर लोदी ने। तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, सिकंदर लोदी ऑप्शन में नहीं दिया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि निम्नलिखित में से किसने बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के कोल्हुआ में एक सिंह स्तंभ का निर्माण करवाया था? तो फ्रेंड्स ये करवाया था अशोक ने। कोल्हुआ एक प्रसिद्ध बौद्ध उत्खनन स्थल है जो कहाँ पर है? तो फ्रेंड्स यह मुजफ्फरपुर में है, मुजफ्फरपुर जिला में है। अशोक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिएगा कि इन विद्रोहों, आंदोलनों, विद्रोहियों का सही कालानुक्रमिक क्रम क्या है। यहाँ पर आपसे क्रम पूछा जा रहा है इनका, तो यहाँ पर आप देखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नोनिया हो जाएगा। नोनिया विद्रोह 1770 से 1800 ईस्वी के दौरान हुआ था। भूमि, उसके बाद लोटा विद्रोह हो जाएगा आपका, लोटा विद्रोह 1856 में। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक मिनट रुक जाइए, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। हाँ यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर डी होगा इसका, यहाँ पर दिया गया। देखिए नोनिया मैंने आपको बताया था, नोनिया विद्रोह 1770 से 1800 ईस्वी के दरमियान। भूमिज विद्रोह जो हुआ था ये आपका हुआ था 1832 में। उसके बाद लोटा विद्रोह, ये लोटा विद्रोह मुजफ्फरपुर में हुआ था, ध्यान रखेंगे 1856 में हुआ था, ठीक है। उसके बाद ताना भगत जो हुआ था ये आपका 1914 छोटा नागपुर क्षेत्र में हुआ था। तो ये वाला क्रम जो है सही दिया गया। लोटा विद्रोह पूछा जाता है जो कि मुजफ्फरपुर में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे अगला प्रश्न देखिए 54 नंबर है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व करने वाले अपने नेताओं के साथ सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, रोहतास से अमर सिंह जी ने किया था, ये सही है। नवादा से जो है नाना सिंह और हैदर अली ने किया था, हैदर अली सिंह ने किया था, ये भी सही दिया गया है। जगदीशपुर से हेतम सिंह ने किया है, ये गलत दिया है। जगदीशपुर से आपको पता है कुंवर सिंह जी ने किया है। और छपरा से जो है, छपरा से मोहम्मद हुसैन खान ने किया है, अहमद अली खान ने नहीं किया है। तो यहाँ पर पूछा गया सुमेलित नहीं है तो सी और डी हो जाएगा, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए लियाकत अली ने किस स्थान पर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया। तो देखिए लियाकत अली ने कहाँ से किया है, तो फ्रेंड्स देखिए लियाकत अली जो है, मौलवी लियाकत अली ने इलाहाबाद और बनारस से किया है। तो यहाँ पर देखिएगा इलाहाबाद दिया गया है, तो इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए लखनऊ से आपको पता है किसने किया है, लखनऊ से किया है बेगम हजरत महल ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित में से किसे हड़प्पा कालीन मोहरों द्वारा चित्रित नहीं किया गया है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपका देखिए हड़प्पा से प्राप्त मोहरे हमें सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में उपयोग के सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में उपयोगी जानकारी प्रदान करती है। और यह मोहरे सेलखड़ी पत्थर और टेराकोटा और तांबे से बनी हुई थी, ठीक है। और देखिए कुछ मोहरों पर जो है मानव अथवा पशुओं की आकृति उत्कीर्ण है। अधिकांश मोहरे पर वास्तविक जानवरों की आकृतियाँ बनी हुई हैं, जबकि कुछ पर पौराणिक कथाओं में वर्णित जानवरों की आकृति भी बनी हुई है, ठीक है। और ये मूर्ति, ये मोहरे जो हैं आयताकार, गोलाकार और बेलनाकार भी हैं। तो ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि बंगाल में दोहरी सरकार प्रणाली शुरू की गई थी, तो यह की गई थी रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा। Option number B right answer हो जाएगा, रॉबर्ट क्लाइव के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। और यह प्रणाली 1765 से 1772 की अवधि के दौरान प्रचलन में रही थी। उसके बाद देखिएगा कि बिहार में साइमन कमीशन का बहिष्कार करने के लिए सर्वदलीय बैठक का नेतृत्व किसने किया।
तो देखिए फ्रेंड्स, बिहार में साइमन कमीशन का बहिष्कार करने के लिए सर्वदलीय बैठक का नेतृत्व किया था अनुग्रह नारायण सिन्हा ने। यहाँ पर आप अनुग्रह बना लीजिए, ठीक है, अनुग्रह नारायण सिन्हा। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, अनुग्रह नारायण सिन्हा।
नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन नंबर 59 है हमारा। यहाँ पर देखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था। तो फ्रेंड्स उस समय वायसराय जो था ये लॉर्ड डफरिन था, ठीक है, लॉर्ड डफरिन था। आपको याद भी होगा कि अठारह सौ पचासी में जो है 1855 में इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि असहयोग आंदोलन को स्थगित करने का कारण क्या था। तो असहयोग आंदोलन को स्थगित करने का कारण चौरी चौरा का कांड था। यह फरवरी उन्नीस सौ कब हुई थी चौरी चौरा का कांड, बताइए। तो देखिए फ्रेंड्स, यह जो चौरी चौरा का कांड हुआ था यह आपका कब हुआ था? तो ये फरवरी में हुआ था 1922 में, ठीक है। इसी के कारण जो है गांधी जी दुखी हो गए और असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया। उसके बाद देखिए अठारह सौ तिरासी में जब इल्बर्ट बिल प्रस्तुत किया गया उस समय वायसराय कौन था? तो देखिए जब इल्बर्ट बिल प्रस्तुत किया गया था अठारह सौ तिरासी में, उस समय वायसराय लॉर्ड रिपन था, ठीक है, लॉर्ड रिपन था, ध्यान रखिएगा। चलिए, लॉर्ड रिपन को भारतीय जो भारत में स्थानीय स्वशासन है उसका जनक माना जाता है और इसी के समय पहली कारखाना अधिनियम लाया गया था। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को इसी ने निरस्त किया था। देखिए साफाहोर आंदोलन निम्नलिखित में से किस वर्ष शुरू हुआ था? साफाहोर आंदोलन जो है यह शुरू हुआ था अठारह सौ अड़सठ में, ठीक है, अठारह सौ अड़सठ में भागीरथ माझी के नेतृत्व में शुरू हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए भारत में सती प्रथा पर प्रतिबंध निम्नलिखित में से किस वर्ष लगाया गया था? तो सती प्रथा पर प्रतिबंध जो लगाया गया था ये आपसे पूछा गया है। तो फ्रेंड्स यह लगाया गया था अठारह सौ उनतीस में, लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा जो है सती प्रथा को प्रतिबंधित किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि चोल प्रशासनिक प्रणाली की सबसे अद्वितीय विशेषता क्या थी? तो फ्रेंड्स उनकी ग्रामीण स्वायत्तता जो थी यह सबसे उनकी खास विशेषता थी, ठीक है। चलिए स्थानीय जो स्वशासन कह सकते हैं। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह शुरू हुआ था। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो है यह शुरू हुआ था, इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। चलो उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार के लिए भारत आने वाले यूरोपियों का सही क्रम है। और प्रश्न को जरा ध्यान ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ व्यापार के लिए भारत आने वाले यूरोपियों का सही क्रम, ऐसा नहीं कि उन्होंने फैक्ट्री कब स्थापित किया, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये आपका हो जाएगा पुर्तगाली, डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी। तो ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन नेहरू रिपोर्ट का मसौदा तैयार करने वाला समिति के सदस्य नहीं था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा।
पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में भारतीय संविधान के मसौदे को तैयार करने के लिए आठ सदस्यों वाली एक समिति बनाई गई थी। आठ सदस्य थे और मोतीलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। देखिए इनके जो पुत्र थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये इसके महासचिव थे, क्लियर। उसके बाद सात अन्य सदस्यों का मैं नाम बता रहा हूँ, दो लोगों का बता दिया, मोतीलाल नेहरू अध्यक्ष थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू इसके सचिव थे। उसके बाद अली इमाम थे, तेज बहादुर सप्रू थे, सुभाष चंद्र बोस थे, श्री एम एस अणे थे, सरदार मंगरू सिंह थे, श्री शोएब कुरैशी थे और श्री जी आर प्रधान इसमें सदस्य थे। तो ध्यान रखिएगा राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। चलिए
मौर्यकालीन में, मौर्यकाल में सीता शब्द का अर्थ होता था, तो सीता शब्द का उपयोग किया जाता था ये राजकीय भूमि से राजस्व के रूप में।
उसके बाद देखिए जेम्स अगस्टस हिक्की नामक एक आयरिश व्यक्ति के द्वारा भारत में शुरू किया गया पहला समाचार पत्र कौन था? तो देखिए 1780 में इसने शुरू किया था और ये बंगाल गजट था, ठीक है, बंगाल गजट इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न देखिए, किस निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है तो यहाँ पर देखिएगा, तो ब्रह्म समाज की स्थापना जो है आपको पता है किसने किया था, तो राजा राम मोहन राय ने किया था, ठीक है। और आगे देखेंगे, यहाँ पर पूछा गया है कि आगे चल करके 1866 में ब्रह्म समाज दो भागों में विभाजित हो गया। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय ने किया था और आगे चल के 1866 में ब्रह्म समाज दो भागों में विभाजित हो गया। पहला देवेंद्र नाथ टैगोर के तहत आदि ब्रह्म समाज, तो यहाँ पर देखिए आदि ब्रह्म समाज ये सही दिया गया है, और दूसरा भारतीय ब्रह्म समाज जिसका नेतृत्व केशव चंद्र सेन ने किया था। सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी, तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था, ठीक है। तो ये एम जी रानाडे गलत हो जाएगा। तत्वबोधिनी सभा की स्थापना जो है देवेंद्र नाथ टैगोर ने राजा राम मोहन राय के विचारों को दूरस्थ स्थानों तक फैलाने के लिए किया था। किसने किया था? तो ध्यान रखेंगे, तो देवेंद्रनाथ टैगोर ने। तो ये भी गलत है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने किया था? तो फ्रेंड्स सत्यशोधक समाज की स्थापना जो है ये किया था ज्योतिबा फूले ने किया था, तो ये भी गलत है। कौन से युग्म सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर इसका ई हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में रामोसी कृषक जत्था का गठन किया गया था? रामोसी कृषक जत्था का गठन महाराष्ट्र में वासुदेव बलवंत फड़के ने किया था, ठीक है। तो ये महाराष्ट्र हो जाएगा इसका राइट आंसर। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसने राजतरंगिणी नामक पुस्तक की रचना की है? तो राजतरंगिणी के लेखक कौन है? तो कलहन है। कौन है फ्रेंड्स? कलहन है, ठीक है। इसमें कश्मीर के इतिहास का वर्णन किया गया है। उसके बाद देखिए राजा राम मोहन राय के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पूछा गया कौन सा कथन सही नहीं है, तो यहाँ पर देखेंगे आप तो इन्होंने मिरातुल अखबार और संवाद कौमुदी जैसे समाचार पत्र प्रकाशित किए थे, सही दिया गया है। इन्हें आधुनिक भारत के जनक और बंगाल पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है, ये भी सही दिया गया। इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना किया था, बिल्कुल सही है। ब्रह्म समाज की स्थापना किया था। इनकी मृत्यु हैजा से हुई थी, ये गलत है। इनकी मृत्यु जो हुई थी ये मेनिनजाइटिस के कारण हुई थी। किसके कारण हुई थी? तो इनकी मृत्यु मेनिनजाइटिस के कारण हुई थी, ठीक है। तो ये वाला जो है गलत दिया गया है, तो यही वाला सही नहीं है। उसके बाद देखिएगा कि वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो का नारा दयानंद सरस्वती जी ने दिया था, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, दयानंद सरस्वती हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय पुनर्जागरण का जनक कहा जाता है? तो अभी मैंने आपको बताया राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। इस इन्हें भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत भी कहा जाता है, ठीक है।
उसके बाद अगला प्रश्न करेंगे कि निम्नलिखित में से किसने महरौली लौह स्तंभ की स्थापना की थी? तो इसकी स्थापना किया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। ठीक है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने जो है महरौली लौह स्तंभ की स्थापना गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा भगवान विष्णु के सम्मान में विष्णु पद के रूप में की गई थी और इस स्तंभ पर संस्कृत में अभिलेख है। चलिए अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता महात्मा गांधी जी के द्वारा की गई थी? तो 1924 का जो बेलगांव अधिवेशन हुआ था इसी की अध्यक्षता इन्होंने किया था। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से निम्नलिखित नेताओं में से किसे कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना गया था? तो कांग्रेस का अध्यक्ष जो है कभी नहीं चुना गया था बाल गंगाधर तिलक को। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, याद रखेंगे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने भारतीय सुधार संघ की स्थापना की थी? भारतीय सुधार संघ की स्थापना जो है ये किया था केशव चंद्र सेन ने। केशव चंद्र सेन ने इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना यानी कि भारतीय सुधार संघ की स्थापना 1870 में कोलकाता में किया था। ठीक है, अगला प्रश्न है कि प्राचीन प्रसिद्ध व्यक्ति जीवक कौन थे? तो जीवक जो थे ये कौन थे फ्रेंड्स? तो ये किसके चिकित्सक थे? तो बिंबिसार के ये राजवैद्य थे जीवक, तो ये चिकित्सक थे। अगला प्रश्न हमारा क्वेश्चन नंबर 81 करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 81 है कि किस भारतीय नेता को अंग्रेजों द्वारा भारतीय अशांति का जनक कहा गया है? तो भारतीय अशांति का जनक जो है ये कहा गया है बाल गंगाधर तिलक को। Option number D right answer हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक वैलेंटाइन सिरोल के द्वारा जो है कहा गया है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसने भारत में भूदान आंदोलन शुरू किया था? तो भूदान आंदोलन, ग्रामोदान आंदोलन ये शुरू किया था विनोबा भावे ने। अगला प्रश्न है कि फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किस वर्ष किया गया था? फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन 1664 में किया गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, 1664 में किया गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना बुद्ध के जीवन से संबंधित स्थलों का सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स, अगर हम बात करें तो गौतम बुद्ध का जो जन्म है ये आपका कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म जो हुआ था ये लुम्बिनी में हुआ था। तो ये वाला गलत दिया गया है। ज्ञान इनको जो है कहाँ मिली थी? तो फ्रेंड्स ये बोधगया में मिली थी, प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था और मृत्यु इनकी लुम्बिनी में हुई थी, ये गलत है। मृत्यु इनकी कुशीनगर में हुई थी। तो ये उलट के दे दिया गया है, पूछा गया सुमेलित नहीं है तो एक ई हो जाएगा, एक से अधिक। ठीक है, चलो उसके बाद देखिएगा कि 16 अक्टूबर 1905 को कौन सी ऐतिहासिक घटना घटित हुई थी? तो 16 अक्टूबर के दिन हुआ था बंगाल का विभाजन। ठीक है, 20 जुलाई 1905 को लॉर्ड कर्जन ने एक आदेश जारी करके बंगाल प्रांत को दो भागों में विभाजित किया था और 16 अक्टूबर को जो है यह बंगाल विभाजन प्रभावी हुआ था। अगला प्रश्न करेंगे कि मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड का 1917 का प्रस्ताव संबंधित था, तो यह संबंधित जो था यह किससे संबंधित था? तो यहाँ पर देखिए संवैधानिक सुधारों से। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड कौन था? तो ये वायसराय था। क्लियर, चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पहला स्वतंत्रता संग्राम है? तो फ्रेंड्स यह कहा था वी डी सावरकर ने। उसके बाद देखिए किस मुगल शासक ने अपने पौत्र को बिहार का सूबेदार बनाया था? तो यह औरंगजेब ने बनाया था अजीम को, ठीक है, शाहजादा अजीम को बनाया था औरंगजेब ने, और अजीमाबाद नाम रखा था इसी ने, शाहजादा अजीम ने। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि मार्ले मिंटो सुधार के विषय में कौन सा कथन जो है सही नहीं है। इसमें से जो सही कथन नहीं है, जब यह बिल पारित किया गया उस समय जॉन मार्ले भारत का गवर्नर जनरल था, यह गलत दिया गया है। जॉन मार्ले भारत के सचिव थे और मिंटो जो था ये भारत का गवर्नर जनरल था। तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान घटित हुई निम्नलिखित घटनाओं का सही कालानुक्रम क्या है। बिल्कुल क्रम से बताना है। तो यहाँ पर देखेंगे फ्रेंड्स आपका चंपारण सत्याग्रह हो जाएगा 1917 में, ठीक है। उसके बाद देखिए अहमदाबाद मिल हो जाएगा आपका ये फरवरी मार्च 1918 में। खेड़ा हो जाएगा आपका, यहाँ पर देखिए खेड़ा जो सत्याग्रह हुआ था ये 22 मार्च 1918 को। और असहयोग आंदोलन ये आपको पता है कि यह 1920 से 22 तक चला था, तो ये वाला क्रम सही दिया गया है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन असेंबली बम कांड में शामिल था या थे? असेंबली बम कांड में शामिल कौन था यह पूछा जा रहा है, बताइए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने विधानसभा के गलियारों में बम फेंका और इनकलाब जिंदाबाद के नारे लगाए थे। तो यहाँ पर देखिए एक से ज़्यादा जो है राइट आंसर हो जाएगा। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने आत्मसमर्पण कर दिया और उनको जो है 12 जून उन्नीस सौ उनतीस को आजीवन निर्वासन यानी कि कालापानी की सज़ा सुनाई गई थी, ठीक है। और 23 मार्च 1931 को इनको फांसी दी गई थी भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को, ठीक है फ्रेंड्स, लाहौर षड्यंत्र केस में। तो यहाँ पर देखिए असेंबली बम कांड पूछा गया है, तो असेंबली बम कांड में जो है ये आपका हो जाएगा इसमें से भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त, ठीक है, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त। तो ऑप्शन नंबर ई जो होगा राइट, ऑप्शन नंबर ई जो होगा एक से अधिक राइट आंसर हो जाएगा। आमुक्त मल्याद नामक महाकाव्य की रचना किसने किया था? तो आमुक्त मल्याद की रचना जो है किया था कृष्णदेव राय ने, ठीक है। आमुक्त मल्याद इसकी रचना किया है किसने? तो कृष्णदेव राय ने, ठीक है, याद रखेंगे। इनकी एक और रचना है जामवंती कल्याणम, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो मैडम ब्लावत्स्की और कर्नल अल्काट के द्वारा किया गया था। उसके बाद देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीय सेना के पुनर्गठन के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो यह आयोग था पील कमीशन, पील आयोग था, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा, पील आयोग का गठन किया गया था, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 95 नंबर की दक्षिण अफ्रीका से अपने लंबे प्रवास के बाद महात्मा गांधी भारत वापस कब आए थे? तो गांधी जी वापस आए थे 9 जनवरी 1915 को। इसीलिए 9 जनवरी के दिन प्रवासी भारतीय दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने आदि ग्रंथ का संकलन किया था? तो आदि ग्रंथ का संकलन किया था गुरु अर्जुन देव ने। ये सिखों के पांचवें गुरु थे गुरु अर्जुन देव। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 97 देखिए कि निम्नलिखित में से किस नेता को गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु माना था? तो गांधी जी के जो राजनीतिक गुरु थे ये कौन थे? तो फ्रेंड्स ये गोपाल कृष्ण गोखले थे। वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट पारित किया गया था तो यह लॉर्ड लिटन के समय में पारित किया गया था और यह 1878 में पारित किया गया था। ठीक है, और इसको निरस्त किया था लॉर्ड रिपन ने। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है कि कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है और जब तक मैं भारत में हूँ मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा इसके शांतिपूर्ण विघटन में सहयोग करना है, यह कथन किसका है? तो फ्रेंड्स यह कथन जो है यह लॉर्ड कर्जन का है। उसके बाद देखिए रॉलेट एक्ट पारित किया गया था। रॉलेट एक्ट जो है यह पारित किया गया था तो फ्रेंड्स यह सेडिशन कमेटी की सिफारिशों के आधार पर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, 1919 में सेडिशन कमेटी के द्वारा रिपोर्ट तैयार की गई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? यहाँ पर बताइए कौन सा कथन सही नहीं है। तो देखिए पहला जो अधिवेशन हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? तो फ्रेंड्स यह अधिवेशन हुआ था मुंबई में। ठीक है, और इसके अध्यक्ष कौन थे? डब्ल्यू सी बनर्जी थे। क्लियर। और यहाँ पर देखिएगा टोटल बहत्तर प्रतिनिधियों ने शामिल हुआ लिया था। यहाँ पर देखिए बिरासी दिया गया। अठारह सौ पचासी बॉम्बे में यो ह्यूम इसके अध्यक्ष थे, यो ह्यूम नहीं थे, डब्ल्यू सी बनर्जी थे। डब्ल्यू सी बनर्जी इसके महासचिव थे। ये उल्टा दिया गया, ये भी गलत हो जाएगा। डब्ल्यू सी बनर्जी इसके अध्यक्ष थे और यो ह्यूम जो थे इसके महासचिव थे। बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, बयासी नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के दौरान लॉर्ड डफरिन भारत का वायसराय था, ये सही है। तो देखिए पहला सही है, दो और डी जो है यानी कि ए और डी सही है, बाकी बी और सी गलत है। तो गलत पूछा गया तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता जो है ये चार्ल्स मेटकॉफ को कहा जाता है। Option number A right answer हो जाएगा। निम्नलिखित में से निम्नलिखित स्थानों में से किस स्थान को नियंत्रण में लेने के लिए हो उपद्रव उत्पन्न हुआ था? तो हो उपद्रव जो हुआ था ये छोटा नागपुर के हो और मुंडा आदिवासियों ने 1820-22 में कंपनी के सेनाओं को चुनौती दी और पुनः वर्ष 1831 में उन्हें ललकारा और वर्ष 1837 तक इस क्षेत्र में अशांति बनी रही थी। ठीक है, हो और मुंडा आदिवासी अंग्रेजों द्वारा सिंहभूम वर्तमान झारखंड पर कब्जा करने के विरुद्ध थे। तो ये आपका सिंहभूम हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पर बताइएगा सही सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर देखिएगा Surendranath Banerjee a nation in making, ठीक है, ये नेशन इन मेकिंग सुरेंद्रनाथ, एक मिनट, सही दिया गया है ये। Mahatma Gandhi Hind Swaraj, Jawaharlal Nehru unhappy India, ये गलत दिया गया है, ठीक है। अनहैप्पी इंडिया के लेखक जो हैं लाला लाजपत राय हैं। इंडिया डिवाइडेड किसने लिखा है? राजेंद्र प्रसाद ने लिखा है। वीर सावरकर बिल्कुल हिंदुत्व सही दिया गया है, सुमेलित नहीं है, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद देखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस नेता को ब्रिटिश संसद के लिए पहली बार निर्वाचित किया गया था? निर्वाचित कर लिया गया था दादा भाई नौरोजी को। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। दादा भाई नौरोजी को निर्वाचित किया गया था, ठीक है, और ये निर्वाचित होने वाले पहले भारतीय बने थे। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न कर लेंगे हम कि निम्नलिखित में से कौन सा बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक था? बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक, तो देखिए इसमें रामसिंह बेनीपुरी थे। उसके अलावा अगर हम बात करें तो गंगा शरण सिंह, गंगा शरण सिन्हा भी थे, ठीक है, और रामानंद मिश्र भी थे। तो यहाँ पर देखिए रामानंद मिश्र भी दिया गया है, तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। जयप्रकाश नारायण थे, उसके बाद फूलन प्रसाद वर्मा भी थे, तो इन सब का नाम याद रखना। और 1934 में इसका विधिवत गठन किया गया था पटना में, और इसकी अध्यक्षता किसने किया था तो ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, अध्यक्ष कौन थे और महासचिव तो इसके जयप्रकाश नारायण जी थे 1934 में। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया गया था? तो फ्रेंड्स यह किया गया था शाहजहां के समय में। शाहजहां का जो पुत्र था दारा शिकोह, इसी ने करवाया था, ठीक है, सर ए अकबर के नाम से, आपने पढ़ा भी होगा, सर ए अकबर के नाम से जो है दारा शिकोह, जो कि शाहजहां का पुत्र था, इसी ने करवाया था। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि 1940 के लाहौर प्रस्ताव का उद्देश्य था, 1940 के लाहौर प्रस्ताव का उद्देश्य था मुस्लिमों के लिए एक अलग राज्य का गठन। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए लाहौर प्रस्ताव एक औपचारिक प्रस्ताव था जिसमें एक अलग मुस्लिम राज्य के निर्माण की मांग की गई थी और इसे 23 मार्च 23 मार्च 1940 यानी कि 1940 को पारित किया गया था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा गांधी इरविन समझौता का परिणाम नहीं है? गांधी इरविन पैक्ट जो हुआ था ये हुआ था 5 मार्च 1931 को, 5 मार्च 1931 को हुआ था। देखिए पूछा गया है कि इनमें से कौन सा परिणाम नहीं था, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। देखिए सविनय आंदोलन को समाप्त करना बिल्कुल था ये, क्लियर। उसके बाद देखिए कांग्रेस के दूसरे गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने के लिए सहमत होना, ये भी था। उसके बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की गतिविधियों पर अंकुश लगाने हेतु पारित सभी उद्देश्यों को वापस लेना, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें हाँ कि ब्रिटिश सरकार द्वारा नमक पर आरोपित कर को समाप्त करना, ये भी था, ठीक है।
यह भी सहमति हुई थी कि ब्रिटिश नमक पर आरोपित कर हटा देंगे। क्लियर। और ये भी था आपका सभी वापस लेना, तो सभी थे, तो पूछा गया नहीं था, तो ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि सभी था। सामूगढ़ का युद्ध हुआ था, तो सामूगढ़ का युद्ध ये हुआ था किसके बीच में? तो फ्रेंड्स यह जो हुआ था यह हुआ था दारा शिकोह और औरंगजेब के बीच में, ठीक है। ये दोनों शाहजहां के पुत्र थे और इन्हीं के बीच में सामूगढ़ का युद्ध हुआ था, ठीक है। चलिए सामूगढ़ का युद्ध याद रखेंगे। उसके बाद दीजिएगा कि डायमेकस एक यूनानी राजदूत था जो आया था डायमेकस बिंदुसार के दरबार में। ऑप्शन नंबर ए होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रिप्स मिशन भारत आया था, तो क्रिप्स मिशन जो है यह भारत कब आया था? तो यह मार्च 1942 में आया था। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए, और इस मिशन का नेतृत्व स्टेफोर्ड क्रिप्स के द्वारा किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए 113 कि वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस के अध्यक्ष बनने के लिए सुभाष चंद्र बोस द्वारा कौन पराजित हुआ था? तो पराजित हुए थे कौन? तो पट्टाभी सीतारमैया। ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। ये गांधी जी के कैंडिडेट थे। उसके बाद देखिए होयसल राजवंश की राजधानी कहाँ थी? तो होयसलों की राजधानी जो थी ये द्वार समुद्र थी, ठीक है, द्वार समुद्र थी, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले का प्राचीन नाम अंगुतरी था? तो अंगुतरी जो था यह नाम था लखीसराय का। किसका नाम था? लखीसराय का प्राचीन नाम अंगुतरी था। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से कौन वर्ष 1946 में भारत में आए कैबिनेट मिशन का सदस्य नहीं था? तो कैबिनेट मिशन के सदस्य जो थे ये कौन कौन से थे? तो देखिए इसमें लॉर्ड पैंथिक लॉरेंस था, सर स्टेफोर्ड क्रिप्स था और ए बी अलेक्जेंडर था। तो यहाँ पर देखिएगा विलियम वुड नहीं था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो आपका लॉर्ड वेवेल जो है, लॉर्ड वेवेल नहीं था, Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps ये दोनों था और ए बी अलेक्जेंडर थे, ठीक है। तो ऑप्शन ई राइट आंसर इसका हो जाएगा, उपरोक्त में से एक से अधिक, वेवेल और विलियम वुड ये नहीं थे। उसके बाद चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि रॉबर्ट क्लाइव द्वारा निम्नलिखित में से किसे बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया गया था? तो यह किसको किया गया था? यह सीताब राय को किया गया था। उसके बाद देखिए वर्ष 1822-23 में भूमिज विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो भूमिज विद्रोह का नेतृत्व जो है ये गंगा नारायण सिंह ने किया था, ठीक है। चलिए उसके बाद अगला प्रश्न करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन पारिस्थितिक अनुक्रमण की प्रवस्था है, बताइए। तो देखिए वह प्रक्रम जिसके द्वारा किसी क्षेत्र में पाई जाने वाली वनस्पति और जंतु प्रजातियों के समुदाय समय के साथ दूसरे समुदाय में परिवर्तित हो जाते हैं या दूसरे समुदाय उनका स्थान ले लेते हैं, पारिस्थितिकी अनुक्रम कहलाता है, ठीक है। और देखिए यह जो अनुक्रम होता है इसमें विभिन्न चरण हैं, जैसे कि वनस्पति रहित, प्रवासन, उसके बाद अस्थापन, यहाँ पर देखिए अस्थापन दिया गया है। उसके बाद एकत्रीकरण, स्पर्धा, देखिए यहाँ पर स्पर्धा भी दिया गया है। प्रतिक्रिया यानी कि आपका रिएक्शन, और स्त्रीकरण, यहाँ देखिए स्त्रीकरण भी यहाँ पर दिया गया है। न्यूडेशन यानी कि मैंने पहले ही बताया था वनस्पति रहित, ठीक है, न्यूडेशन। तो ऑप्शन ई हो जाएगा, एक से अधिक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से यहाँ पर देखिए बिहार में पूछा गया, निम्नलिखित महिला स्वतंत्रता सेनानियों में से किसने भगत सिंह को दिए गए मृत्युदंड के विरुद्ध आवाज़ उठाने के लिए लोगों को संगठित किया था? तो ये कौन थी? तो फ्रेंड्स यह थी कुसुम कुमारी देवी, ठीक है, कुसुम कुमारी देवी। राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। राधा स्वामी मत का संस्थापक कौन था? राधा स्वामी मत का संस्थापक जो था ये कौन था? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तुलसी राम ने जो है इसकी स्थापना किया था, राधा स्वामी मत की स्थापना। चलिए अगला प्रश्न हमारा, देखिए भारत के निम्नलिखित में से किस वायसराय के काल में जो है, यहाँ पर देखिए किस वायसराय के काल के दौरान जो है भारत की राजधानी कोलकाता से दिल्ली हस्तांतरित की गई थी? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स ये लॉर्ड हार्डिंग के समय दिल्ली दरबार का आयोजन किया गया था, आपको याद है 1911 में, और इसी में बंगाल विभाजन को रद्द करने की घोषणा की गई थी और राजधानी कोलकाता से दिल्ली स्थानांतरित करने की बात की गई थी, जो 1912 में राजधानी दिल्ली बनी थी। उसके बाद देखिएगा कि बुर्ज होम और गुफ, यहाँ पर देखिएगा गुफकराल मुख्य रूप से किस काल से संबंधित प्रमुख पुरातात्विक स्थल हैं, बताइए। तो फ्रेंड्स यह जो है यह नवपाषाण काल से है, ठीक है। बुर्ज होम श्री श्रीनगर जम्मू कश्मीर का पुरातात्विक महत्व वाला एक प्रमुख नवपाषाण कालीन स्तर है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि अगला प्रश्न है 124 नंबर देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस वर्ष गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुआ था? मैंने बताया था 5 मार्च 1931 को। उसके बाद देखिएगा कि रानी विक्टोरिया द्वारा कैसर हिंद की उपाधि ग्रहण करने के समय वायसराय कौन था? तो वायसराय पूछा गया है, तो उस समय वायसराय जो था ये कौन था? तो फ्रेंड्स यह था लॉर्ड लिटन, ठीक है, लॉर्ड लिटन था। चलिए अगला प्रश्न करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने डिस्कवरी ऑफ इंडिया नामक पुस्तक लिखी है? तो ये जवाहरलाल नेहरू की पुस्तक है। मौर्य प्रशासन में महिषी जो था ये क्या था? महिषी पूछा गया है, तो महिषी जो था यह क्या था? तो फ्रेंड्स यह जो था मुख्य रानी थी महिषी, ठीक है। चलिए मुख्य रानी को महिषी नाम शीर्षक का एक विशेष स्थान प्राप्त था। उसके बाद एक निम्नलिखित नवपाषाण स्थलों में से कौन बिहार में स्थित है? तो बिहार में जो स्थित है इसमें से कौन सा है? चिरांद है, चिरांद है, ध्यान रखेंगे, सारण जिला में है चिरांद। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का निम्नलिखित में से कौन सा स्थल बिहार में स्थित है? तो राइट आंसर बताइए। तो देखिए उपयुक्त सिंधु घाटी स्थल में से कोई भी बिहार में स्थित नहीं है, ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं।
130 नंबर देखिएगा कि असहयोग आंदोलन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। यहाँ पर देखिए सही नहीं है तो जालियांवाला बाग हत्याकांड के कारण इसे निलंबित कर दिया गया था, गलत है। असहयोग आंदोलन चौरी चौरा कांड के कारण इसे निलंबित किया गया था, जो कि 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड हुआ था। गांधी जी निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र के साथ जो है नहीं जुड़े थे? तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिएगा इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा युगांतर हो जाएगा। युगांतर जो थी एक साप्ताहिक पत्रिका थी, ठीक है, और गांधी जी इससे नहीं जुड़े हुए थे, इसे भूपेंद्र नाथ दत्त और बारिंद्र कुमार घोष के द्वारा प्रकाशित किया गया था। उसके बाद देखिएगा कि अमृतसर अधिवेशन 1919 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रस्ताव के अनुसार महात्मा गांधी कांग्रेस के नए संविधान के लेखक थे। निम्नलिखित में से किसे महात्मा गांधी के साथ सहयोग करने हेतु चुना गया था? तो फ्रेंड्स किसे चुना गया था? तो गांधी जी जो नए संविधान के लेखक थे, तिलक और चितरंजन दास के सहयोग चाहते थे, लेकिन काम के दबाव के कारण उनके साथ काम करने में सक्षम नहीं थे। इसके बजाय एन सी केलकर और आई बी सेन तिलक और चितरंजन, चितरंजन दास गांधी जी के सहयोग करने के लिए चुने गए थे। तो केलकर, तिलक, उसके बाद देखिए आई बी सेन और कौन थे इसमें, तो यहाँ पर एक से अधिक तो वैसे हो गया, ऑप्शन नंबर ई इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। केलकर थे, आई बी सेन थे, उसके बाद तिलक थे, तो यहाँ पर देखिए तिलक भी दिया गया है, सेन का भी नाम दिया गया है, केलकर का भी नाम दिया गया है और इसमें चितरंजन दास थे। तो ये तीनों लोग थे। चलिए आगे बढ़ेंगे कि राजधानी और महाजनपद का निम्नलिखित में से कौन सी सुमेलित है। तो सुमेलित यहाँ पर देखिएगा जो सुमेलित दिया गया है, बज्जी वैशाली, अंग जो है चंपा, उसके बाद चेदी जो है, चेदी की राजधानी जो थी ये आपका सुक्तिमती, सूरसेन की राजधानी मथुरा, ये सभी सुमेलित हैं। तो एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जो है बुद्ध के जीवन से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर नहीं पूछा गया है। तो यहाँ पर देखेंगे ये जो गांधार दिया गया है ना, गांधार राज्य बुद्ध के जीवन से संबंधित नहीं था, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, बाकी सभी संबंधित था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि कर्पूर मंजरी की रचना जो है निम्नलिखित में से किसने की है। तो कर्पूर मंजरी जो है संस्कृत के प्रसिद्ध नाटककार एवं काव्य मीमांसक राजशेखर के द्वारा रचित एक प्राकृत का नाटक है। तो ये आपका हो जाएगा राजशेखर के द्वारा। उसके बाद देखिए पूछा गया कौन सा सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पर देखिएगा कि चार्टर अधिनियम, तो देखिए चार्टर अधिनियम जो होगा ये आपका सही है, भारत सरकार अधिनियम सही है, भारत परिषद अधिनियम सही है, पिट्स इंडिया एक्ट 1772 ये गलत दिया गया है, ठीक है। देखिए पिट्स इंडिया एक्ट 1784 को ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1784 भी इसको कहा जाता है, तो ये 1772 नहीं होगा, 1784 होगा। तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल का सही कालानुक्रम है। तो सही क्रम बताना है सबसे पहले, उसके बाद, फिर उसके बाद। तो यहाँ पर देखिए वारेन हेस्टिंग, फिर मेटकॉफ, फिर डलहौजी, फिर लॉर्ड कैनिंग। तो option number E right answer इसका हो जाएगा।
सैडलर आयोग का गठन कब किया गया था? तो सैडलर आयोग जो था इसका गठन किया गया था सर माइकल सैडलर की अध्यक्षता में, ठीक है, 1917 में। तो ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा 1917 में। इसमें दो भारतीय सदस्य सर आशुतोष मुखर्जी और जियाउद्दीन अहमद को भी शामिल किया गया था। उसके बाद देखिए बिहार के निम्नलिखित में से किस जिले में बख्तियार खान का मकबरा स्थित है? बख्तियार खान का मकबरा जो है यह स्थित है तो यह कैमूर में है, ठीक है, कैमूर में है बख्तियार खान का मकबरा। अगला प्रश्न हमारा कि निम्नलिखित में से किसने पटना शहर को अजीमाबाद नाम दिया था? तो अजीमाबाद जो नाम दिया था ये दिया था किसने? तो अजीम उस शान ने, ठीक है, ये औरंगजेब का पौत्र था। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट के द्वारा कश्मीर के शासक यूसुफ शाह चक को बिहार में निर्वासित किया गया था? तो फ्रेंड्स बिहार में जो निर्वासित किया गया था ये किया गया था अकबर के द्वारा। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन मुजफ्फरपुर बम कांड से जुड़ा था? तो खुदीराम बोस थे और प्रफुल्ल चाकी थे। तो उपरोक्त में से एक से अधिक इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। 1908 मुजफ्फरपुर कांड। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की गई थी? तो यह की गई थी बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, ठीक है। चलिए उसके बाद सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है कविता को पहली बार निम्नलिखित में से किसने गाया था? तो इस कविता को गाया था किसने? तो गाया तो था रामप्रसाद बिस्मिल ने, लेकिन इसको लिखा था बिस्मिल अजीमाबादी ने और गाया था रामप्रसाद बिस्मिल ने। चलिए अगर पूछेगा कि इसको लिखा किसने था तो बिस्मिल अजीमाबादी ने। निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश कन्नौज का त्रिकोण का हिस्सा नहीं था? तो ऑलरेडी इस प्रश्न को मैंने आपको करा भी दिया है, ठीक है, तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिएगा चालुक्य नहीं था, राष्ट्रकूट, गुर्जर प्रतिहार और पाल वंश थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 146। उसके बाद देखिएगा कि मोरक्को के यात्री इब्ने बतूता ने भ्रमण किया था, तो यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में, ठीक है। चलिए मोरक्को का यात्री था, रेहला इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है, याद रखिएगा। उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित किस सिख गुरु में से किसका जन्म बिहार में हुआ था? तो बिहार में जो है हुआ था गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म। Option number D right answer इसका हो जाएगा। 1666 में पटना में इनका जन्म हुआ था। उसके बाद देखिए किस वर्ष सॉरी वर्ष 1905 में कांग्रेस के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था? तो फ्रेंड्स इसकी अध्यक्षता जो है किया था किसने, सभी ऑप्शन को देख लीजिएगा, यहाँ पर बाकी ऑप्शन दिया गया है। गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले जी ने किया था। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सी घटनाएं अपने वर्ष के साथ सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर देखिएगा सही सुमेलित नहीं है। बिहार में ब्रिटिश शासन का विस्तार सत्रह सौ सत्तावन सही है। बक्सर का युद्ध जो है सत्रह सौ पैंसठ नहीं होगा, सत्रह सौ चौंसठ होगा। बंगाल काश्तकारी अधिनियम, बंगाल टेनेंसी एक्ट अठारह सौ पचासी सही है। कांग्रेस का अट्ठाईसवां अधिवेशन जो हुआ था यह उन्नीस सौ दस में नहीं हुआ था, यह आपका हो जाएगा उन्नीस सौ बारह में, ठीक है। तो ये भी गलत है, तो एक से अधिक राइट आंसर इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कि चेरो विद्रोह हुआ था। चेरो विद्रोह जो हुआ था यह सरदार भूषण सिंह के नेतृत्व में हुआ था, ठीक है। चेरो विद्रोह अठारह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध में हुआ था। Option number A right answer हो जाएगा।